हेलो अग्रिवन वेल्कम टो बी आर्खिट्रेक्ट माइनेम इस रागुन तुमार आज हम लोग एक फिक्स बीम पर यूडियल लगा के उसको मैनुवली और इस्टेड दोनों के थ्रू हम लोग काल्कुलेट करेंगे ठीक है तो यहां पर मैं आपको पहले दिखा जेता हूं क यहां पर यह देखे मांने मैनौली क्ल्कुलेट किया हूँ यह अबको फिक्स बीम मैं यूडियल लगा हूँ है 10 क्लोग मेंटर का मैंने सारी चीजिट की मानोली calculate किया है ठीक है यहाँ आप देख सकते हैं सबसे पहले मैंने लोड calculation किया है self weight of beam ठीक है बीम का जो section है वो rectangular section है 400 x 300 mm का ठीक है सबसे पहले हम क्या करेंगे beam के self weight निकालेंगे length brick और density of concrete यह हमने ले लिया ठीक है तो यह आपका self weight आ गया यहाँ पर यह आपका यूडियल दिया हुए टिन के लिए न्यूटन पर मीटर का total load आपका हो जाएगा यूडियल प्लस self weight दोनों को मैंने आपके add कर दिया ठीक है अब bending moment आपको पता है कि कि किसी भी किसी भी fix beam के corner point पे जो bending moment होता है ठीक है और मीट पे wl square by 24 होता है तो यहां से मैंने calculate किया end point पे इसके bending moment और यहां पे यह mid point के bending moment ठीक है इसी तरीके से shear force यहां पे आपका जो fix beam का होता है कुछ इस तरीके साथ है तो इसका जो end point दोनों होता है इस wl by 2 होता है ठीक है तो यहां से shear force भी calculate हो गया अब अगर किसी भी beam में अगर udl है कोई load नहीं लगा तो सिर्फ self weight अगर है उसका तो self weight कैसे calculate होता है self weight का भी यह मैंने आपे calculation निकाल दिया value manually ठीक है अब हम दोग इसको चलते है start करने तो start करने के लिए new project space आपका load किस में किलो न्यूटन मीटर में है ठीक है unit size लेक्ट है next यहां से सबसे पहले आप file name change कर सकते हैं ठीक है यहां लोग कुछ भी file name कर देता है ठीक है add beam पे गए finish तो यह आपको main screen जो इसकी open होके आती है इसी भी हम लोग बार करते हैं ठीक है तब यहां से सबसे पहले हम लोग को 10 meter का beam बनाना है ठीक है तो यहां से हमने 10 meter का beam बना दिया ठीक है यह मैंने आपको last video में बता रख्था है कि यहां पर isometric आप 25 डियरेक्शन से देखना चाहते हैं आप उस डियरेक्शन से भी देख सकते हैं अपने बीम को ठीक है तो अभी हम लोग isometric के लेके चलते हैं यहां पर देख रहे होंगे आपको हम लोग क्या करेंगे section define करेंगे इसके लिए आपको कहां जाना है जंदल में जाना है यहां पर प्रपर्टी में जाना है यह आपका define option में जाना है यहां से ठीक है यहां पर और concrete यहां वे हम लोग material select कर लिए हैं और add then close ठीक है इसको अब में assign कराना है इस पर click करिए assign to view option में जाए इस पर फिर assign पर click करिए then yes करिए तो यहां पर यह assign हो गया है ठीक है अब हम लोग support पर चलते हैं support लगाना है मुझे fix प्रापर्टी के नीचे आप आएंगे तो यहां पर आपको support option दिख रहा होगा support option पर click करिए click करते हैं आपको यहां पर create option में जाना है data area से create option में जाने के बाद पहला option आपको fix आ रहा है इस पर click करिए इसको क्या करना आपका यह दोनों नोट पर apply करना है तो इस पर click करिए assign to view then assign then yes ठीक है तो यह आपके क्या होगे दोनों जो आपके support थे वह भी लग गया ठीक है अब load distribution में हम लोग चलेंगे हमें सबसे पहले यहां पर क्या करना है load बनाना पड़ेगा ठीक ह तो सबसे पहले हम लोग यहां पर dead load add करते हैं then add यहां पर loading type से आपको dead करना है then add और close अब इस जो हम लोगों ने load case बनाया dead अब इसके अंदर फिर हमें चलना है इस पर click करेंगे फिर add पर जाईए अब यहां पर आपको सू करेगा सबसे पहले उस beam का self fit ठीक है तो इस self fit आपको क्या है यहां पर simply add कर देना और close कर देना ठीक है देन अगेन आपको क्या करना है इस पर click करना है add करना है ठीक है अब आपको क्या करना है member load देना है ठीक है यूडियल कितने का देना है आपको minus 10 ठीक है 10 कपके दोना क्यों क्योंकि यहां पर आपको देखिए 10 का था 10 kN per meter है आपका UDL ठीक है तो यहां से 10 का दिया then add और close अब इन दोनों load को हमें beam पर assign कराना है तो इसके लिए आप क्या करेंगे इस पर click करिए simply और यहां नीचे assign to view then assign then yes अब यहां पर देखिए आपने self weight को assign कर दिया तो यहां से question mark अब खट गया जबकि नीचे जो आपका UDL है UDL के बगल में आपका question mark देख रहा है इसका मतलब यह load आपका इसमें apply नहीं हुआ है तो इसके लिए आप क्या करेंगे इस पर click करेंगे then assign to view assign और yes ठीक है तो यह देखिए आपका यहां पर load आपके दोनों load add हो गए ठीक है UDL और self weight यहां पर आप देखी सकते हैं कि इस beam पर हम क्या करें हैं simply mouse रख रहे हैं तो हमने लास्ट वीडियो में बताया हुआ है कि इसके क्या होता है ग्रीन जो सो करता है वह starting point होता है और ब्लू जो सो करता है वह end point होता है ठीक है तो यहां से हम लोगों लोड भी लगा दिया लोड लगाते हो हमें क्या करना है simply analysis and print में जाना है ठीक है add करना है then close then analyze run analysis और save अब यहां पर देखिए आपको प्रोसेस करते पूरा आ जाएगा यहां पर देखिया आगया अब हम लोग क्या करेंगे go to post processing mode और then done देखिए जहां पर एक option आपको उपर दिख रहा होगा view output file यह भी हम आपको आगे बताएंगे ठीक है उसके पहले यह समझिए go to post processing mode ठीक है यहां पर done करिए done करके okay ठीक है अब यहां पर आपको देखिए सारी value आगी देखिए यहां पर आपको जाना है बीम पर बीम पर जानेक बाद यहां पर आपको graph में जाना है तो यह देखिए आपको bending moment की graph आ गई और यह आपको shear force की graph आ गई अब हम मि यहां पर यहां पर आपको यहां पर इसका graph बनेगा यहां पर value calculate हो जाती है graph देखिए अगर आपको पर देखना हो गहां वह भी मैंने आपको बताया यहां से एमजेट क्लिक करेंगे तो यह आपको देखे बेंडिंग मुवमेंट ग्राफ यहां पर देखिए स्क्रीन पर दिखने लगी फिर इसको क्लिक कर दिख दिख आफ हो जाए गए सियर फोर्ट का डाइग्राम भी यह द हम यहां से चेक कर सकते हैं अपनी dimension of beam तो यह भी dimension में आपको अगले वीडियो में बताऊंगा तो उसमें सारी details प्रकाई जाएगी ठीक है और अगर आपको force देखना तो इस पर क्लिक करें यहां से force की value भी आगी ठीक है तो यह सारी चीज़े यहां से हम चेक कर सकते हैं ठीक ह मॉडलिंग में चलते हैं यहां पर आपको कुछ और changes करना होगा तो हम लोग यहां से changes कर सकते हैं ठीक है अब देखे जो मैं आपको बताया था go to output फाइल वह आपको आगे बताएंगे तो यह देखी यहां पर एक icon दिख रहा होगा इस्ट्रेट आउटपूट के नाम से जहां पर mode लिखा वह उसके जश्ट नीचे इस्ट्रेट आउटपूट के नाम से तो यह वही चीज़ है अगर आप वहां से प्लिक करते तो आप यहां पर पहुंच रहे हैं ठीक है तो यह होता है आउटपूट फाई यह भी मैंने व पोट पर बनाएंगो तो यहां से सारी चीजसे आप दे सकते हैं ठीक है सबसे पहले हny इक बाद हमने फाइल का नाम ढाला तो सएक्षेंड किया था फिर ज्वाइंट कॉदिनेट मेंबर इंसिडेंट जो भी प्रोसेस लोगों वह ने लिया है जिस इस से काम करते चले है यहाँ पर सो कर रहा पहले यह किया फिर देखिए क्या क्या था टेंसिटी लिया था ठीए सब्सक्राइब को पर तो यह सारह होता हैुश्द यहां से कट करिए इस कि समलुक क्या करते हैं किसी भी फिक्स बीम को एनलाइज करते हैं ठीक है तो आज इतना ही रखते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी सारी चीज़े पताएंगे तब तक आप प्रैक्टिस करें जो भी इस्यों होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें हमारे टीम दो और आपको सॉल किया जाएगा थैंक्यू